लोगसवा चुनाव के नतीजों के बाद सरकार बनाने की कवाया तेज हो गई है दावा किया जा रहा है कि जेडियू ने विशेश राजी के दरजा की मांग की है इस पर इस्तिती को पूरी तरह साफ करते हुए जेडियू के मुख्य प्रवक्ता किसी त्यागी ने जोर दे कर कहा है कि उन लोगों की इक्षा बिहार को विशेश राजी के दरजा की जरूर है लेकिन जेडियू मांग या डिमांड जेडियू की ये मांग या डिमांड नहीं है लोग सभाचुनाओं के नतीजों के पाद दो लोगों के डिमांड बहुत ज़ादा है ये है टीडीपी के चंदरबाबु नाइडू और बिहार के सीयन नतीशकुमार सरकार गठन के पहले कयासों का बासार भी कर्म है और बिहार को विशेश राज्जी का मुद्दा एक बार फिर सुर्ख्यों में है हम लोग तो ये चाहेंगे कि जो सरकार बने वो बिहार को लेकर के ज़ादा विशेश ध्यान दे बिहार को विशेश राज्जे का दर्ज़ा दे प्रवक्ता नीरज कुमार ने सूशल साइटेक्स पर पूश्ट करके तैस्वी आदो पर तंज गसा है नीरज कुमार ने लिखा है माननीय नितीश कुमार जी ने गतिमान विकास के साथ राश्ट्रिय विकास दर कायम रखा विशेस दर्जा, विशेस पैकेज, विशेस सहायता, विशेस नसर हमारी चिंता विपक्षी जेल में विशेस दर्जा की चिंता करें बिहार की चंता ने राजरितिक विड्रेस्ट तो देही दिया है यह चिंता हमारी नहीं है आपको राज करने का मौका मिला तो संबत्ती सुरियन कर रहे थे, परिवार बात चला रहे थे बीचे पिनेता और बिहार सरकार के PhD मंतरी नीरज कुमार बबलू ने कहा है कि किसे तरह की कोई प्रेशर पॉलिटिक्स नहीं चल रही है ये बस लोगों के मन का ब्रहम है जेडियू ने साफ कर दिया है कि उनकी कोई डिमांड नहीं है हाला कि बिहार की विशेस राज्य के दर्जाए का मुद्धा एक बार फिर चर्चा में ज़रूर आ गया है न्यूस एटिन के लिए दिली से अमितेशु सिंग के साथ पटना से रवियस नराएंड और धर्मेंदर कुमार की रिपोर्ट